नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का सरकारी टोड़ी न्यूस के ओफीशल एडियूप चलन में दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी कुश कबरी है क्योंकि वन विभाग में आ चुकी है बामपर भरती जिहां दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फोरेस डिपार्टमेंट की लेटेस सिकुर्मेंट के बारे में जो की बिलकुल सेधी भरती निकाली गई है दोस्तों इसकी आविदन जो है अन्तिम्तिती जो है आविदन करने की वो है 19 अगस 2021 तो दोस्तों वीडियो को लाज तक देगा हम आपको नोडिफिकेशन के माध्ध से एस वैकेश की पूरी जानकाई देंगे और आगे बनने से पहले जल्दी से वीडियों को लाइक करदें और लाइक करने के साथ साहत है अपने पर कौनसी योगेता होगी वो भी हम आपको बताएंगे और परेक्षा होगी या नहीं होगी वो भी हम आपको बताएंगे notification के माध्यम से यहाँ पर आपको salary काफी जबरदस मिल रहे है 34,800 रुपए पर मनत आपको salary मिलेगी और दोस्तों यहाँ पर आप दिसते हैं यह रहा official notification forest department की तरफ से जारी हो चुका है तो चलिए आपको सीधा हमारी official website पर लेके चलते हैं तो दोस्तो हमारी official website पर आने के लिए google में search करें सरकारीTodayNews.com जैसे दोस्तो आप google में search करेंगे सरकारीTodayNews.com आप सीधा हमारी official website पर आजेंगे तो दोस्तो सबसे पहले आपको बता दें कि forest department HP की तरफ से notification 18 zone को जारी किया गया है यहाँ पर forest guard की यह post है आप देशकते हैं यहाँ पर और number of vacancy कितनी है 311 पद यहाँ पर जारी किये गये हैं दोस्तो यह जो भरती है all over India की भरती है यानि कि पूरे भारत के candy eggs आविधन कर सकते हैं इस भरती के लिए आविधन आप देख सकते हैं यहाँ पर कब से कब तक चलेंगे चलिए आपको सिधा website के माध्यम से जानकर ही देते हैं तो दोस्तो हिमाचल परदेश forest department में आ चुकी है forest guard की bumper भरती 311 पदों पर ठीक है 311 पद यहाँ पर जारी कर दी है आविधन दोस्तो केवल आपको ओनलाइन ही करने है all over India के candy eggs आविधन कर सकते हैं लड़के और लड़किया सभी अभ्यारती पात रहूंगे आविधन करने के यानि कि पूरे भारत में किसी भी राज्ये किसी भी जिले में आप रहते हैं तो आप apply का सकते हैं लेकिन job location जो है हिमाचल परदेश की रहेगी और दोस्तो यहाँ पर selection process में सबसे पहले तो आपकी परिक्षा होगी उसके बाद आपका physical test होगा हमारे पास comment आये थे कि sir forest guard की इस भरती के लिए क्या परिक्षा होगी या नहीं होगी तो दोस्तो आपकी exam भी होगी और आपको physical test भी देना होगा ठीके वहीं आपर अब बात करते हैं इस salary की तो 5910 से लेकर के 20,200 रुपे पर तीमा आपको वेतन मिलेगा प्लस आपका grade pay भी है 2000 रुपे गा ठीके और दोस्तो यहाँ पर उमर सीमा जो है 18 से 30 वर्स है ठीके अगर आपकी उमर है अकम से कम 18 वर्स अधिकतम है 30 वर्स तो आप आविदन का सकते हैं और वहीं आपको बता दें कि इस भर्ती के लिए जो आविदन शुल्क है वो आप दिसकते हैं जन्रल, EWS और अधर स्टेट्स के लिए 400 रुपे है SCST OBC के लिए 100 रुपे है और एक्सरिस्मिन के लिए बिल्कुल फ्री है और पेमेंट जो है आप ओनलाइन करा पाएंगे ठीके वहीं योग्यता यहाँ पर काफी सारे केंडियेट्स के सावाल थे कि क्या सर हम 10 ही पास से तो अपलाई कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर केवल बारी पास और इसना तक पास केंडियेट्स ही आविदन कर सकते हैं ठीके इसके आविदन कब से कब तक चलेंगे तो आप देसेते हैं 7 जुलाई 2021 से 19 अगस 2021 तक इसके आविदन चलेंगे यह रहा आविदन करने का लिंक नोडिफिकेशन के साथ में यह नोडिफिकेशन है यहाँ पर आकर कि आप भरती की पुरी जानकरी ले सकते हैं फिर भी कोई सवाल हो तो कमेंट कीजेगा वीडियो को लाइक शिरो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा जहीं जे भरत